कृष्णा हेगड़े मेरे साथ हैं। केसी त्यागी जी, मैं दोबारा लौटूंगी आपके पास। कृष्णा हेगड़े, आप विपक्ष में होते, अभी तो खैर सत्ता में हैं आप, विपक्ष में होते तो क्या ये मुद्दा आपके लिए नहीं होता?
गरिमा जी, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि बीजेपी की एनडीए की और मोदी जी की सरकार जनहित, लोकहित और राष्ट्रहित में काम करती है। और जैसे केसी जी, केसी त्यागी जी ने कहा और आरपी सिंह जी ने कहा, मैं भी विधानसभा का सदस्य रह चुका हूं। और त्यागी जी ने कहा है कि ऐतिहासिक क्षणों पर ऐसे special session बुलाए जाते हैं। इसी तरह ये भी एक ऐतिहासिक ही क्षण होगा। बारह दिन बचे हैं, ऑल पार्टी मीटिंग में आपको पता चलेगा कि क्या इश्यूज है, क्या एजेंडा है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं कि सरकार ने एजेंडा रखने से पहले तो कांग्रेस ने नौ एजेंडा रख दिए। अरे कांग्रेस क्या हमको दिखाएगी क्या डायरेक्शन कि क्या एजेंडा होना चाहिए special session में? जब इसके पहले मानसून सेशन था तब उन्होंने तो डिबेट नहीं किया। इतने बार सेशंस हुए, जो नॉर्मल सेशंस हुए, तीन बार जो हर साल में होते हैं, वहां पर तो कांग्रेस ने और विपक्ष ने बॉयकॉट किया। इस बार तो उनको ज्यादा ही इंटरेस्ट आ गया है। हम सब जानते हैं कि देश के सामने बहुत सारे समस्या है, बहुत सारे इश्यूज है और बहुत सारे जो प्रोग्राम्स आज के दिन पे हैं। एक तो भारत के पास जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंसी है, एक यूसीसी का भी मुद्दा है, एक हिमाचल का इशू है, एक जो है यूसीसी है, एक जो वन नेशन वन इलेक्शन है, बहुत सारे इश्यूज है और ये सब डिस्कस होंगे। तो थोड़ा सब्र तो कीजिए, जब एजेंडा भी सरकार देगी और ऐतिहासिक एक सेशन भी होगा।
तो कृष्णा हेगड़े, कृष्णा हेगड़े आप ही बता दीजिए। कृष्णा हेगड़े, क्या आप ये बता पाने की स्थिति में है कि विपक्ष कितना सब्र कर ले और कब तक ये चीजें साफ हो जाएंगी? एजेंडा क्या है?
देखिए, ये मेरा प्रेरोगेटिव नहीं है, ये पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर का जो है ये उनका प्रेरोगेटिव है और वो दे देंगे एजेंडा।
हम्म, आपका प्रेरोगेटिव नहीं, ठीक। हम्म, हम्म,
मैं उसमें एजेंडा देने वाला कोई नहीं होता हूँ। और उन्होंने कहा कि हम दे देंगे ना, या बिजनेस एडवाइजरी में देंगे या ऑल पार्टी मीट में देंगे, तो बारह दिन बचे वो जरूर दे देंगे।
ठीक है, सरकार।